आप सबको पता है ग्लोबली बैंक खोलने के लिए जो रूल्स हैं, बैंक सेटअप करने के लिए जो रूल्स हैं, जो रेगुलेटरी इश्यूज़ हैं, वो काफ़ी ज़्यादा है। बजाय आप बिस्किट कंपनी खोलो, कार कंपनी खोलो, टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर बन जाओ, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें इसलिए टाइट हैं क्योंकि अगर कोई नॉन बैंक एंटिटी फेल होती है तो केवल ये प्रॉब्लम एम्प्लॉयज़ के लिए, शेयर होल्डर के लिए, या जो रॉ मटेरियल देने वाले थे कंपनी को, या जो पार्ट सेलर्स थे उनको होती है। फिर उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा जो उस कार को पसंद करते थे, उस बिस्किट कंपनी को पसंद करते थे, तो उस कंपनी के डूब जाने से कस्टमर्स को वो चॉइस नहीं मिल पाएगी और थोड़े बहुत बिजनेस को नुकसान होएगा। लेकिन जब एक बैंक फेल हो जाता है तो एक एवरेज हाउस होल्डर की सेविंग्स और डिपॉजिट दोनों चले जाते हैं और वो उस बैंक पे ट्रस्ट करता था। तो एक बैंक का फेल होना मतलब पूरे सिस्टम का फेल होना। हाल ही में अब मैं इस PDF में आपको बताने जा रहा हूँ why more banks won't solve problem of credit supply. ज़्यादा ज़्यादा बैंकों के आने से क्रेडिट सप्लाई की प्रॉब्लम सॉल्व तो नहीं होगी। और ये इशू न्यूज़ में क्यों है? आरबीआई ने हाल ही में रिपोर्ट रिलीज़ की जिसमें उन्होंने कहा था कि मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स को या जो बिग कॉर्पोरेट्स हैं उनको बैंक लाइसेंस दे देना चाहिए। आपने कई एडिटोरियल्स पढ़े भी होंगे, ओपिनियंस पढ़े होंगे जिनमें इस चीज़ के काफ़ी क्रिटिसिज्म भी हो रहा है। तो ये चीज़ समझना बंद कर देना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बैंक खोलने से क्रेडिट सप्लाई की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। इशू बहुत डीपर है। नंबर ऑफ बैंक्स को एक्सपेंड करने से इंडिया की क्रेडिट प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी, क्योंकि पहला कारण, banks have turn risk averse. अब रिस्क लेने में थोड़े हिचकिचाते हैं बैंक। एक चीज़ और समझनी पड़ेगी कि रेपो रेट क्या होती है, जो आरबीआई जिस इंटरेस्ट रेट पे बैंकों को लोन देता है, और फिर रिवर्स रेपो रेट क्या होती है, जिस इंटरेस्ट रेट पे आरबीआई बैंकों से लोन लेता है। ठीक, तो अब मार्केट रिस्की हो गया, हर किसी को बैंक लोन नहीं दे सकते, तो बैंक क्या करते हैं, रेपो रेट के से आरबीआई से पैसा लिया और फिर आरबीआई को ही वापस दे दिया, डिपॉजिट कर दिया रिवर्स रेपो रेट के जरिए। और जो आरबीआई को पैसा दिया उससे जो इंटरेस्ट आया वो इंटरेस्ट से, उस पैसे से आरबीआई का रेपो रेट वाला इंटरेस्ट भी चुका दिया। तो मार्केट में पैसा लगाने की बजाय, लेंडिंग करने के बजाय अब आरबीआई के साथ गेम खेल रही है बैंक एंटिटीज। और यही वजह है कि आरबीआई रिवर्स रेपो रेट के इंटरेस्ट को कम करके रखती है रेपो रेट से, ताकि ऐसा ना हो कि रेपो रेट से पैसा ले लिया, रिवर्स रेपो रेट में जमा करा दिया और उस रिवर्स रेपो रेट का पैसा ही रेपो रेट में दे दिया। रिवर्स रेपो रेट से इंटरेस्ट कम मिलेगा, इसलिए फिर वो बैंकिंग एंटिटीज फोर्स होएंगी मार्केट में जाके लैंड करने के लिए, इसलिए रिवर्स रेपो रेट की जो रेट है वो कम रहती है रेपो रेट से। ठीक, अब आरबीआई क्या चाहता है कि ये बैंक जो है ये मार्केट में जाके लैंड करें। और रिस्क इतना है कि ये जो एंटिटीज़ हैं जो इतनी क्रेडिट इनको नहीं मिली हुई, जिनको लोग कहते हैं normally non AAA+ related entities, मतलब जिनको हायर क्रेडिट रेटिंग नहीं मिली हुई, उनको लैंड नहीं कर रहे हैं अभी बैंक, क्योंकि अभी बहुत टाइट रेजोल्यूशन चल रहा है। आप खुद देखो कि क्लीन अप हो रहा है बैंकिंग सिस्टम में, तो अभी जो डिसीजन लेंगे उसमें तो खतरा है ही, साथ में अब तक जो डिसीजन ले चुके उन पे अभी अब खतरा मंडरा रहा है बैंक पे, क्योंकि अब जो स्कैम सामने आ रहे हैं, जो भी बैंक डूब रहे हैं, तो पता चल रहा है कि ये डिसीजंस पहले ही ले लिए गए थे। तो ये बैंकर अब नहीं चाहते कि अब वो आज ऐसा डिसीजन ले ले कि फ्यूचर में उनको कोई दिक्कत आए, तो इसके लिए वो रिस्क लेना भी अब बंद कर दिया। ये बात भी सही है कि पॉलिटिशियंस ने काफ़ी ज़्यादा मिसयूज किया पब्लिक सेक्टर बैंक्स का, जहां मर्जी चाहे वहां पैसा निकलवाया है, उस कॉर्पोरेट को सपोर्ट किया है जहाँ पे उनका बस चलता था। लेकिन इससे प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी केवल ब्लेम करने से, ठीक है। और बैंकिंग अब इस वजह से खतरे में, क्योंकि अब वो हर किसी को लैंड नहीं कर पा रही, तो प्रॉब्लम को सोल्व करना पड़ेगा। ये नहीं देखना पड़ेगा पहले पॉलिटिक्स ने ऐसा किया या फिर किसी और वजह से ऐसा हुआ, तो हमको देखना पड़ेगा कि कुछ इंडिविजुअल्स के लिए ही, प्रॉफिट के लिए ही ये सब डिसीजन लिए गए थे, उनको रोकना पड़ेगा, ठीक है। तो रिस्क को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा और मार्केट में फोर्स करना पड़ेगा बैंकों की वो नॉन AAA+ rated entities, यानी जिनकी हायर क्रेडिट रेटिंग नहीं होती, उनको बैंक लैंड करे। ये चीज़ें मैंने आपको तीनों पॉइंट्स के अंदर समझा दी। अब हमको सिस्टम में कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। देखो चेंजेस तो करने पड़ेंगे, क्रेडिट सप्लाई हमें चाहिए, और ज़्यादा एक्सपेंड करने से बैंक्स को कुछ खास मतलब निकलता नहीं है, ये मैंने आपको समझा दिया। क्योंकि इससे क्या होगा, वही बात होगी ना कि बैंकों को बढ़ाएंगे तो जितने बैंक नए निकल के आएंगे वो भी लोन उन्हीं को देंगे ना जो ज़्यादा रिस्क उनको पोज नहीं करते हैं, जो बड़े बड़े कॉरपोरेट्स हैं जिनकी इनकम अच्छी खासी है। तो जो ऐसी एंटिटीज़ है जिनकी इनकम अच्छी नहीं है, जिनको पैसा चाहिए, उनको पैसा कौन देगा, वो कैसे डेवलप होंगे, कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट कैसे डेवलप होगा। तो कहीं ना कहीं बैंकों को एक्सपेंड करने से प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी। एग्जिस्टिंग बैंक्स की अगर आप प्रॉब्लम सोल्व कर दोगे तो फिर नए बैंक आप एक्सपेंड करो, कौन रोक रहा है। तो फर्दर सॉल्यूशंस क्या है, ये एग्जिस्टिंग बैंक्स के लिए ही होंगे, नए बैंक्स के लिए नहीं होंगे। पहला तो ये कि banks need better oversight of the firm and corporate houses they lend to. जिन भी फर्म्स को पैसा दिया जा रहा है उस फर्म की हिस्ट्री, पूरा डाटा, कैसे बिजनेस, मतलब कंप्लीट ओवरसाइट बैंक्स को यहाँ पे मालूम हो। अभी भी बैंक्स लेते हैं पर बेटर ओवरसाइट हमें चाहिए। ऐसा नहीं हो कि केवल कुछ अकाउंट्स पढ़ लिए या ओल्ड तरीके से जो एनालिसिस होता है वो चलता आ रहा है और फिर रिस्क लेने में अब दिक्कत आ रही है, ऐसा ना हो। जैसे जो PSU के अंदर जो ये जो रिस्क मैनेजर्स होते हैं, ये जो एम्प्लॉयज़ होते हैं जो ये लेंडिंग का काम करते हैं मेनली, तो इनको स्किल इनकी इंप्रूव करवानी पड़ेगी, रिस्क मैनेजमेंट इनका इंप्रूव करना पड़ेगा। स्पेशली मैं क्या बोल रहा हूँ पीएसयू के अंदर, क्योंकि प्राइवेट बैंकर्स तो फिर भी थोड़े से ज़्यादा इसमें स्किलफुल होते हैं, लेकिन पीएसयू के अंदर हमें क्विक, शार्प और डेमोक्रेटिक अपग्रेड चाहिए ताकि स्किल लेवल रिस्क मैनेजमेंट इनका बढ़े। और अब ये तो मैंने बता दिया बैंक्स के पर्सपेक्टिव से कि बैंक्स को क्या करना चाहिए। आरबीआई का रोल यहाँ पे हमेशा से आता है, आरबीआई के ऊपर ब्लेम भी लग रहा था अभी कि आरबीआई सेटअप हुआ, आरबीआई ने इतना जो कंट्रोल जमाया, इतने सालों से आरबीआई बैंक डूब रहे हैं, एनपीए बढ़ रहा है, तो आरबीआई ने ऐसा क्या किया कि ये एनपीए ना बढ़े? आरबीआई पे ब्लेम साला डाला जा रहा था। तो आरबीआई के ऊपर भी अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है। अब आरबीआई को अपनी सुपरवाइजरी एंड रेगुलेटरी कैपेसिटी को बढ़ाना पड़ेगा, बेटर करना पड़ेगा। तो मेंस में आप इसमें सेबी का एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे कि सेबी किस तरीके से इफेक्टिव रेगुलेशन कर रहा है, कैपेसिटी बिल्डिंग कर रहा है और नए नए आइडियाज़ ला रहा है। फॉर एग्जाम्पल सेबी के चेयरमैन हैं अजय त्यागी जी और इनके साथ 4 होल टाइम मेंबर्स हैं। हर तरह के एक्सपेरिमेंट्स इन्होंने किए, इंटर डिपार्टमेंटल कोऑपरेशन की कोशिश की, मतलब पहले कभी ऐसे हुआ नहीं सेबी के अंदर। फॉर एग्जाम्पल इन्होंने अपने जो स्टाफ है एग्जिस्टिंग, ध्यान रखना नए स्टाफ नहीं लाए हैं, जैसे मैं बोल रहा हूँ ना नए बैंक्स लाने से कुछ नहीं होगा, वैसे नया स्किल्ड स्टाफ लाने से कुछ नहीं होगा, जो एग्जिस्टिंग स्टाफ है उनको स्किल में लाओ, उनकी स्किल्स बढ़ाओ, उनकी जैसे सेबी ने बिग डाटा एनालिटिक्स में उनको ट्रेन किया, छोटी छोटी इंफॉर्मेशन प्रोसेस करना सीखा, और अब जो कमिटीज़ है सेबी की उनमें इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है पहले कभी था नहीं, क्योंकि वो एक प्रूफ के साथ अब काम करेंगे, डाटा एनालिटिक्स के जरिए जो डाटा मिला तो एक कॉन्फिडेंस के जरिए अब डिसीजंस लेंगे। तो आरबीआई को भी कुछ इस तरीके से करना चाहिए, देखना चाहिए कि हम किस तरह की सुपरविजन हम चेंज कर सकते हैं और क्या हम अपने एम्प्लॉयज़ को या पीएसयू के अंदर जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको ट्रेन करवा सकते हैं। तो ये ध्यान रखना पड़ेगा कि जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कर्फ्यू लगता है शहर में, तो कर्फ्यू लगेगा ना अगर, तो मर्डर रोबरी ये सब नहीं होंगी, लेकिन हम पूरी तरीके से ज़िंदगी बंद तो नहीं कर सकते, तो इनोवेशन करना पड़ेगा ना हमको। ऐसा तो नहीं है कि हम अब नए नए बैंक्स ला के सब कुछ उधार देंगे, इनोवेशन करना पड़ेगा एग्जिस्टिंग बैंक्स के अंदर। अब banks pose systematic risk to the economy, bank fail हुआ मतलब पूरा सिस्टम फेल हुआ, मैंने बताया था। So we need an early warning system, ताकि हमें जब भी लगे कि बैंक की कैपिटल इरोड हो रही है। देखो ऐसा है कि बैंक जब बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने लग जाए तो इसका मतलब ये तो नहीं है कुछ गलत कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं सारी नज़र उस पर चली जानी चाहिए, क्योंकि अब लोन देने में जो बैंक कर रहा है वो अब रिस्क भी बढ़ा रहा है, लोन के साथ साथ अपना रिस्क बढ़ा रहा है, तो उसमें उसके फेल होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि उस पर टाइट रेगुलेशंस पुट कर दो, लेकिन उस पर नज़र बनाए रखो ताकि कैपिटल उसकी इरोड होने से बच जाए बाद में। तो बैंक्स को यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा रेगुलेट करना पड़ेगा, रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे थोड़े कम रखने पड़ेंगे, पर रेगुलेट ज़्यादा करना पड़ेगा।
एक चीज़ और समझो यहाँ पे, अब तक जो प्रमोटर्स थे बैंक के वो आरबीआई को पागल बनाते रहते थे, पीछे से कुछ भी करते रहते थे, तो इसीलिए हमको टाइट मॉनिटरिंग चाहिए। तो क्रेडिट एक्सपेंशन से केवल ऐसा नहीं होगा कि आप सप्लाई बढ़ा दो बैंक्स की या मनी की तो क्रेडिट एक्सपेंशन हो जाएगा। जब तक सिस्टम के और पार्ट्स चेंज नहीं होंगे तो ये वही बात रह जाएगी कि वही जो ओल्ड मार्केट्स हैं वो वही जो ज़्यादा मनी आई अब ज़्यादा बैंक्स आए और ओल्ड मार्केट्स को चेस कर रहे हैं। मार्केट वही है, रिस्क वही है, लेकिन अब जो मनी है वो ज़्यादा से ज़्यादा उन्हीं मार्केट्स को चेस कर रही है। कुछ बदला नहीं है सिस्टम में, या फिर आरबीआई का रिवर्स रेपो रेट के जरिए आरबीआई को पैसा जमा करा रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब बैंक्स में कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि वो नए रिस्क वाले सेक्टर्स में भी लैंड कर सके।